रिक्शा वाले की बेटी। बिरजू एक गरीब रिक्शा वाला था जो रिक्शा चलाकर अपने घर का खर्चा निकालता था। बिरजू की एक जवान बेटी भी थी जिसका नाम था सुनैना। वो सुनैना की शादी एक बहुत अच्छे घर में करना चाहता था। वो नहीं चाहता था कि जो गरीबी उसकी बेटी ने यहाँ देखी है वो गरीबी वो ससुराल में भी देखे। पर बिरजू काफ़ी गरीब था, जिस वजह से वो लड़के वालों को दहेज नहीं दे पा रहा था और इसी वजह से उसकी बेटी के लिए कोई ढंग का रिश्ता भी नहीं आ रहा था। ऐसे ही एक दिन,
बिरजू भाई, तुमसे एक बहुत ज़रूरी बात करनी थी।
हाँ हाँ बोलो रोहित भाई, क्या बात है?
बिरजू भाई, मेरा बेटा अभी बहुत छोटा है और तुम तो जानते हो ना कि मुझे और मेरी बीवी को टाइम नहीं मिल पाता, इसलिए हम चाहते हैं कि मेरे बेटे को स्कूल छोड़ने और स्कूल से लाने की जिम्मेदारी तुम ले लो। बदले में हम तुम्हें इसके पैसे भी दे देंगे।
हाँ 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 क्यों नहीं, वैसे भी सुबह के आठ बजे और दोपहर के एक से दो के बीच में ढंग से कोई सवारी भी नहीं मिलती।
चलो ठीक है फिर, कल से ही तुम मेरे बेटे को स्कूल छोड़ने और ले जाने का काम शुरू कर देना। वैसे अभी कुछ दिन पहले तुम्हारे घर में कुछ मेहमान आए थे सुनैना को देखने, क्या हुआ भाई?
होना क्या है, लड़के वालों ने फिर डिमांड कर दी। मैं बेचारा भला गरीब रिक्शा वाला इतना दहेज कहाँ से लाऊंगा?
बुरा मत मानना भाई, पर तुम अपनी सुनैना की शादी अपने ही जैसे किसी छोटे घर में क्यों नहीं करा देते? तुम जानते हो कि तुम्हारे पास इतने पैसे नहीं कि तुम लड़के वालों को दहेज दे सको।
रोहित भाई, मैं अपनी बेटी के दहेज का पैसा जोड़ रहा हूँ। भगवान ने चाहा तो मेरी बेटी का रिश्ता किसी अच्छे घर में ही होगा।
इस तरह से रोहित वहां से चला जाता है, परंतु रोहित और बिरजू की बातें सुनैना सुन लेती है और रोहित की ऐसी बातें सुनकर सुनैना को जरा भी अच्छा नहीं लगता। वो अपने पिता से कहती है, पापा, आप क्यों ऐसे लोगों से बात करते हैं जो हर समय आपका और हमारी गरीबी का मजाक बनाने का सोचते हैं? ये लोग हमारी मदद तो करते नहीं, उल्टा हमारे पैर और खींचने की कोशिश करते हैं ताकि हम कभी आगे ना बढ़े।
अरे बेटे, तू भी ना क्या बात लेकर बैठ गई, छोड़ अब उसकी बातों को। वैसे भी अमीरों का काम होता है हम गरीबों का मजाक बनाना, और ये अपने बेटे के बहाने यही जानने आया था कि तेरा रिश्ता हुआ या नहीं।
बिरजू के समझाने पर सुनैना शांत हो जाती है और अपने पिता के साथ बैठकर खाना खाती है। अब कुछ दिन यूं ही बीत जाते हैं और एक दिन बिरजू की तबीयत अचानक से खराब हो जाती है। क्या हुआ पापा, आप ठीक तो हैं? अरे, आपका तो पूरा शरीर गर्म हो रहा है, आप मेरे साथ डॉक्टर के पास चलिए।
अरे बेटा, हम मजदूर इंसान पूरा दिन रिक्शा चला चला कर थक जाते हैं। ये बुखार ना, वो भी थकान की वजह से ही है। मैं थोड़ी देर सो जाऊंगा तो ठीक हो जाऊंगा, तो फिक्र मत कर बेटा।
इस तरह से बिरजू सोने चला जाता है। अगली सुबह जब वो उठता है तो अपने बिस्तर से उठ ही नहीं पाता। सुनैना जल्दी से डॉक्टर को बुलाती है।
सुनैना बेटी, तुम्हें अपने पिता का बहुत अच्छे से ख्याल रखना होगा। और बिरजू भैया, आप कुछ दिन रिक्शा ना ही चलाएं तो आपकी सेहत के लिए अच्छा होगा।
डॉक्टर, पापा को क्या हुआ है? वो ठीक तो हो जाएंगे ना?
इन्हें डेंगू की शिकायत है, इसलिए ऐसे में तुम अपने पापा का जितना अच्छे से ख्याल रखोगी उतना अच्छा होगा। और बिरजू जी, आप कुछ दिन रिक्शा बिल्कुल मत चलाना, सिर्फ अपनी सेहत का ध्यान रखना। अच्छा, चलता हूँ मैं।
इतना बोलकर डॉक्टर चले जाते हैं। अब सुनैना अपने पिता को रिक्शा नहीं चलाने देती।
अरे सुनैना बेटा, अगर मैं रिक्शा नहीं चलाऊंगा तो घर कैसे चलेगा? तेरी शादी के लिए मुझे पैसे जोड़ने हैं, तेरी शादी भी तो अच्छे घर में करानी है ना। और देख, एक बजने वाला है, रोहित के बेटे को भी स्कूल से लाना है।
पापा, आप बिल्कुल फिक्र मत कीजिए, आपकी बेटी है ना, और वैसे भी जब तक आप ठीक नहीं हो जाते आपको मेरी बात सुननी होगी। और रही रोहित के बेटे को स्कूल से घर लाने की बात, तो उसको मैं लेकर आऊंगी। अब से आपका रिक्शा आपकी बेटी चलाएगी।
अरे पर तू कैसे बेटा, तूने सोचा भी है सब क्या कहेंगे? सब कहेंगे रिक्शा चलाने वाली की बेटी भी रिक्शा चलाने वाली निकली।
पापा, जिसको जो सोचना है सोचने दो ना। अगर आज मेरी जगह आपका बेटा होता तो क्या आप उसे ऐसे ही मना करते? नहीं ना। क्या हुआ अगर मैं रिक्शा चलाने वाले की बेटी हूँ? क्या हो जाएगा अगर मैं कुछ दिन रिक्शा चला लूंगी? पापा, लोगों का काम है कहना, कहने दो उन्हें।
अरे पर सुना ना बेटा।
पर वर कुछ नहीं पापा, आपने सुना ना डॉक्टर ने क्या कहा? आपको आराम की ज़रूरत है, आप बस आराम कीजिए। वैसे भी आपके अलावा मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है। मैंने ठान लिया है कि जब तक आप ठीक नहीं हो जाते रिक्शा मैं ही चलाऊंगी, और मेरा ये फैसला अब बदलेगा नहीं। इस तरह से अब सुनैना बिरजू का रिक्शा चलाना शुरू कर देती है। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं और एक दिन आयुष नाम की एक बहुत ही स्मार्ट और बड़े घर के लड़के की नज़र सुनैना पर पड़ती है। सुनैना को रिक्शा चलाता देख आयुष बहुत हैरान होता है।
इतनी सुंदर लड़की और रिक्शा चलाती हुई। आयुष बेटा, अब तो तुझे इस लड़की से बात करनी ही होगी। जानना तो पड़ेगा ही ना कि आखिर इसकी क्या वजह है रिक्शा चलाने की।
अब आयुष सुनैना से बात करने के लिए उसके पास जाता है और उसकी रिक्शा में बैठ जाता है।
वैसे मैंने अब से पहले तुम्हारे जितनी सुंदर लड़की को कभी रिक्शा चलाते हुए नहीं देखा।
मैंने भी आज से पहले इतने बड़े घर के लड़के को हम जैसे गरीब के रिक्शे में बैठकर ऑफिस जाते हुए नहीं देखा।
वाह वाह, क्या जवाब दिया है। वैसे क्या मैं जान सकता हूँ कि तुम रिक्शा क्यों चला रही हो?
सर, आपका ऑफिस आ चुका है। मुझे लगता है अब आपको जल्दी से रिक्शे से उतर जाना चाहिए, नहीं तो आप अपने ऑफिस के लिए लेट हो जाएंगे। सुनैना का जवाब सुनकर आयुष कुछ नहीं बोलता। अब इसी तरह से हर रोज आयुष सुनैना के रिक्शे में बैठकर ऑफिस जाने लगता है और पूरे रास्ते उससे बात करता रहता। बहुत जल्द बिरजू ठीक हो जाता है। सुनैना को रिक्शा चलाता हुआ देखकर बिरजू को बड़ी हैरानी होती है, पर अब वो बिल्कुल ठीक हो चुका था, इसलिए वो अब अपनी बेटी को रिक्शा चलाने नहीं देता। समय गुजरता है और एक दिन आयुष गलती से बिरजू से ही सुनैना के बारे में पूछ लेता है।
अंकल जी, ये जो रिक्शा आपके पास है वो रिक्शा तो एक लड़की चलाती थी ना, वो लड़की कहाँ है? क्या आप मुझे उस लड़की के बारे में बता सकते हैं?
पर बेटा, तुम्हें उस लड़की से क्या काम है?
अंकल जी, मैं उस लड़की से बहुत प्यार करता हूँ और आज मैं उसे अपने दिल की बात बताना चाहता था, पर आज उसका रिक्शा आप चला रहे हैं।
आयुष की बात सुनकर अब बिरजू आयुष को अपने घर ले जाता है, जहां आयुष को पता चलता है कि बिरजू सुनैना के पिता हैं।
क्या सुनैना आपकी बेटी है? तो ये कारण था सुनैना जो तुम रोजाना रिक्शा चलाया करती थी। मैंने तुमसे कितनी बार पूछने की कोशिश की पर तुमने मुझे कभी कुछ बताया क्यों नहीं?
क्योंकि मुझे पता चल चुका था कि तुम मुझसे प्यार करते हो, पर तुम एक बहुत अच्छे घर के लड़के हो आयुष, और मैं एक रिक्शा चलाने वाले की बेटी। बस इसीलिए मैंने तुम्हें कभी कुछ नहीं बताया।
क्या हुआ सुनैना अगर तुम एक गरीब रिक्शा चलाने वाले की बेटी हो? जब मैंने तुम्हें देखा था तब तुम रिक्शा ही तो चला रही थी, तब मेरे प्यार ने अमीर गरीब नहीं देखा तो अब क्यों? और मेरे घर वाले भी इस रिश्ते के लिए कभी इनकार नहीं करेंगे। इनफैक्ट उन्हें तो सब कुछ पता भी है और उन्हीं के कहने पर आज मैं तुम्हें अपने दिल की बात कहने आया था।
बेटा, ये सच है कि मैं अपनी बेटी की शादी अच्छे घर में करवाना चाहता था, पर तुम बहुत बड़े घर से हो। हमारी इतनी हैसियत नहीं है कि हम तुम्हारी डिमांड पूरी कर सके।
डिमांड? कैसे डिमांड अंकल जी? मुझे और मेरे घर वालों को कुछ नहीं चाहिए, हमें सिर्फ सुनैना चाहिए।
अब क्या था, आयुष अब बहुत जल्दी अपने घर वालों के साथ आकर सुनैना का हाथ मांग लेता है और इस तरह से एक रिक्शे वाले की बेटी की शादी एक बहुत अच्छे घर में हो जाती है।